नमस्कार आप देख रहे हैं हर्यार्णा न्यूज अच्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रोख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर भर्ति घोटाले की सीबियाई चार्च की मांग कर रहे बेरोजकारों पर दहरादून में हुए लाखी चार्च के विरोध में हलदवानी के बुद पार्क में यूद कॉंग्रेस के कारिकर्टाओं और पदादिकारियों ने उत्रा खंड सरकार के मुख्यमंत्री का पुतला फुका यूथ कॉंग्रेस के उपार ध्यक्ष हेमत साहूगा कहना है कि जिस तरह उत्राखंड सरकार विरोजकार छात्रों पर अत्याचार कर रही है इसको लेकर कॉंग्रेस पूर्न रूप से इसका विरोध करेगी और सरकार के मुख्यमंत्री को इस्तिफार देना चाहिए इसको लेकर यूथ कॉंग्रेस के कारेकरता और पदादिकारियों ने उत्राखंड सरकार का पुतला फुका वहीं यूथ कॉंग्रेस में काफी आख्रोश देखने को मिल रहा है हिमारशु का कहना है कि अगर उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी इस्तिफार नहीं देंगे तो यूथ कॉंग्रेस इसका घोर विरोध करेगी और सड़कों पर उतर आएगी उन्होंने काया कि चात्र चात्रा विरोध कार है और उत्रा खंड में लगातार खोर्ताले किये जा रहे है कॉंग्रेस पार्टी इसे कभी बरदाश्ट नहीं करेगी हलद्वानी से हमारे संभात काता स्पर्श अगरवाल के रिपोग नहीतिक्ता के अधर पर पत्काल स्थीपा देना चाहिए और हम कहना चाहते हैं अगर इवाओं के खोन बहा तो निश्चित तर पर बहुत बड़ा संग्राम इस पर देश के अंदर खड़ाओगा बहुत बड़ा अंधोरन यूथ कांग्रेस के माध्यम से खड़ाओगा तरीकी हेटलस आई इस तरीकी घुंड़कार इस तरीकी तानस आई को किसी भी केमत में सहन ने करेगा और धामी सरकार के अंदर जरसी भी सर्म बचे तो मुकमंत्री को नहीं तिक्ता का अधर पर तत्काली स्थीफा देना चाहिए वरना यूथ कांग्रेस में उक्रांदोलन करने का काम करेगा और अब सक्सेम हो रहे तो हमारे जो जिवासांती है हमारे चात्र है उनके लाटी जाज कर रहे है कहीं न कहीं धामी सरकार फेल है और धामी सरकार अपनी नाकामी छुपाने के लिए पुलिस को आगे करके अपने अधिकार को दबाने का वो काम कर रही है तो एक कहीं न कहीं फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूलें